प्यारी वद्यार्थियों सब तो पहला मेरे चैनल दे तो हड़ा बहुत-बहुत स्वागत है जी मद्यार्थियों आई दी वीडियों के चापां दसमी क्लास दे लिए टाउम वान दे जो प्रिख्या हो रही है सब्तम्बर प्रिख्या माँ उस दे विजद दे जो मेह दा पेपर है 25 सब्तम्बर हो रहा है जी तर उस दे लिए आज पाँ इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे आ ले पेपर सॉल्ल कर रहे हैं जी पन्जाबी मीडियम वाले बच्चे आ ले पेपर लोड़ा है जो के ती नंबर दा ताड़ा पाग CEP दियां शीटा है CEP दियां जो WORK शीट दानों करवाई यां गया है एक शीट तो रहेके 8 शीटां तक उस दे भी चोना है जी इसलिए section A दी जो त्यारी है वो तुसी CEP दियां जो शीटा है उना चो करनी है ते सारियां ही शीटा दा जो link है इसे video दा जो description box है इस video दा जो description box है description box दे भी चितानों की हो जाएगा सारियां ही शीटा जो हा न उना दा जो link है तानों मिल जाएगा उथे click करके तुसे सारियां ही शीटा देख सकते हो नहीं तक मैं video भी पाई होई है कि मेरे channel दे जाके तुसी की करना है इस दे विच दा उपर दिख्या है competency enhancement program तो उस दे विच तुसी जाके सारियां ही शीटा देख सकते हो तो अपने पाग उड़ा इस विच नहीं करांगे क्योंकि पाग उड़ा तुसी CEP दिया जो शीटा है उत्वों त्यारी करनी है ते अपाँ शुरू करांगे जी पाग एड़ा जो B section अपने को है अपाँ B section तो start करांगे ते B section उस तो बाद फिर अपाँ C section करांगे ते C तो बाद फिर अपाँ D section करांगे जी ते सारे याज आज आपाँ जो पेपर है उसनों English भी solve करांगे जी ते आओ हुन अपाँ एक एक करके पहला B section दी त्यारी कर दे हां जी ते उसनों पहला question देख दे हैं जी ते फर्स question है जी Find HCF and LCM of 672 and 120 by prime factorization methods उसनों प्राइम factorization method देनार अपाँ एतेन नमबरां देखी पता करने हैं HCF ते LCM पता करना है HCM पता करना है ते LCM पता करना है ते सुनों पहला जो ते नमबर आपने को खान 672, 672 and 120 ये ना देख आपाँ प्राइम factor बना लाने हां ये देखो अपाँ आज गोना खान जिसमें पुझाबी बेच कहा देने हां प्राइम factor पहला 6 दे प्राइम factor बन जानगे ते 120 दे प्राइम factor बन जानगे उस्तों बाद आपने देखना है कि HCF लें लिए अपना की करना होंदा है ते ना विच कॉमन देखने हैं किड़े नमबर कॉमन हां ते ये देखो एक ते ते 2 कॉमन आ रहे है ये अपने को देखो 3 कॉमन आ रहे है ते होन देखो LCM किस तरह पता करना है केड़े केड़े नमबर आपनों टोटल नजर आ रहे हैं पहला आपना एक साइड दे लिख लने हैं अपा आज गुनन खान प्राइम factor देविच केड़े केड़े नमबर हां 2 नमबर है 3 नमबर है ते 5 नमबर है और कोई भी नमबर देखा आपनों नजर नहीं आ रहे है इस विच 2 थे 3 हां इस देविच 2 थे 5 है इस देविच 2 थे 3 है इट मिले तेनी नमबर हां 2 3 थे 5 तो पहला आपना गाल करनी है 2 दी होना आपना देखना है कि 2 यह जो प्राइम फेक्टर इस विच के निकिनी बार है एथे 1 बार है एथे 2 तेन बार है एथे 2 अपने को तेन बार है आपना ज़्यादा बार देखने है ज़्यादा तेन बार है ते आपना LCM देविच 2 तेन बार लिख देता है इसे तरह दूसा नंबर देखते हैं, दूसा नंबर है 3, त्री देखो इते एक बार है, इते दो बार है, इते एक बार है, जादा बार किते है, अपने नजर आ रहा है, वो इस जगाते है, किन्नी बार है, दो बार, ते अपन जो 3 है, वो दो बार लिख देना है, इस तरह 5 दे जो LCM है वो अपने को किनना आगया है जी 360 ते ADCF अपने को 6 है LCM किनना आगया है 360 ते आओ अगला कोशन देखते हैं जी अगला कोशन है जी find the quadratic equation whose sum of 0 is this and product of 0 is this इते quadratic equation इसमें इते अपने को quadratic polynomial आएगा quadratic polynomial ते quadratic polynomial पता करना है जिस दे वेच जो sum है sum of 0 किनने देता है अपने को 0 ते product of 0 किनना है root 5 ते स्वन sum of 0 नों अपना S ना लिख दे हैं वो 0 है product of 0 नों अपना P ना लिख दे हैं वो root 5 है ते quadratic polynomial आपने को formula की होंदा है x square minus sx जमा P ते एथे देखो होन अपने को value फिल कर देनी है ते value देखो x square ते इसे तरह आ जाएगा अपने को x square इसे तरह जाएगा ते बच गया अपने को x square ते plus root 5 यह अपने को answer आ गया है quadratic polynomial अगला question देख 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 देखें जी अगला है a dice is thrown once एक dice नों एक पर सुटिया गया है find the probability of getting कि अपने को पता करना है probability पता करनी है number एक prime number दी दूसरा पता करना है एक odd number दी probability पता करनी है जी तो देख देख देखें तो टोटल आउटकम कि निया हूं दी है अपने को एक dice नों अपना थ्रोग कर देख देख दे हां total outcome कि निया हूं दी हां ए फॉर्मला जूर लिखना है probability दा फॉर्मला की हूंदा है उपर number of favorable outcome नीचे टोटल पॉसिबल आउटकम उन टोटल पॉसिबल आउटकम था अपने को छे हां favorable outcome आपना पता कर लानी है हां पहला आपक किसदी probability पताकरनी है प्राइम नमबर दी फिर आपक और नमबर दी प्राइम नमबर दी पताकरनी है ते पहला देखो prime नमबर उन अपने को नंबर केड़े हान देखो जी 1, 2, 3, 4, 5 जते 6 एन विच पहले आपने देखना है के प्राइम नंबर केड़े हान प्राइम नंबर केड़े हुन दे हान जड़े आपने ही टेबल ते हो दे हान एसे तरह दूसरा आपने को है जी odd number, odd number केड़े हूं दे हान, तो the table वीच नहीं हों दे हान, तो the table वीच देखो केड़े number नहीं हारे, एक दे 1 नहीं आरे, एक 3 नहीं आरे, एक 5, ए अपने को हान जी 10 odd number, odd number आपने को 10 हान, favorable outcome 10 होगी हान, total अपने को 6 हैं फिर आपने कटिंग करांगे 3 1 the 3 3 2 the 6 देया जाएगा 1 by 2 ते आखो न अगला question देख दिख दिया है जी अगला question सुने cards देना related है a card is drawn from a well shuffled pack of 52 cards total अपने को 52 cards है ते find the probability किस दी probability पता करनी है a card of diamond and a card of spade दो probability आपता करनी है a diamond दे card दी ते spade दे card दी फिर उसे तरह पहला आपा लिख लेना है total number of possible outcome अधर total playing card के ने हान अपने को बंजा उस्तो बाद आपा फिर probability दा formula लिखना है जी formula same उसे तरह number of favorable outcome उपर लिख लेनी है a total outcome नीचे लिख लेनी है उना पर परना पता करना है जी diamond of queen queen of diamond diamond the queen diamond दे total अपने को 13 पत्ते हुन दे हुना विच्छों एक अपने को queen हुन दी है ते queen अपने को diamond दी एक हुन दी है total card अपने को 52 हन ते queen of diamond दी probability किया गई है 1 by 52 इस तरह जो spare दे card के ने हैं card of spare spare दे total card के ने हुन दे हन अपने को 13 ते total card 52 हन अपने को spare दे 13 हुन दे हन इसलिए favorable अपने को 13 हुन कटिंग हुन दी है 13 1 दे 13, 13 4 दे 52, 1 by 4 इस दा answer आज जाएगा ते आओ अगला question देख दियां जी next हुन अपने को है जी section c ते section c दे विच सारह equation जो हन ओ चार चार नमबर दे हन पहला question है find the nature of the roots of the equation एस equation दे जो roots हन उना दी nature पता करनी है ते जेकर nature real है ता आपां उसनों solve भी करना है जी ते पहला देखो आपां जो equation है equation लिख लई है उसनों आपां इस देनाड compare कर लेना है compare करके देखो आपां a b ते c दी value लिखनी है a थे x केर देखे कोई number नहीं है ते थे a आपां लिख देना है उन compare करो इसनों जी a x केर प्लस b x प्लस c देनाड compare करांगे ते a आपने को 1 आ जाएगा b आपने को minus 3 आ जाएगा c आपने को minus 10 देखो a 1 आ जाए b minus 3 एथो लेले आपां c 10 एथो लेले आपां ते हो nature of roots पता करनी है उस देलिए आपां पता करना है discriminant discriminant दा formula होंदा है जी b square minus 4ac ते b a आते c ये थो लेले आपां फिल करनी है b 10 square minus 4ac इसनों multiply करांगे 1 minus 8 एथे 1 minus 8 एथे 40 आ जाएगा 4 into 10 minus 3 दा square अपने को 9 आ जाएगा ते 9 प्लस 40 ए आ जाएगा 49 d अपने को 49 आ गया ते जएदों भी d दी जो value है ओ 0 तो बड़ी होंदी है ते roots की होंदे है real and unequal इस तरह आपां लिखे देना है roots are real and unequal होन आपा formula यूज करना है quadratic formula जिस देन आपा roots पता करने है होन आपा की पता करने जा रहे है उस दे roots पता करने है तो roots पता करने केड़ा formula गाना है quadratic formula quadratic formula केड़ा होन दे ए वड़ा formula माइनस 3 नहीं आपने 3 लिखना है क्योंकि एक माइनस पहला लगया है जिस दी वजन आपने को साइन चेंज हो जाएगा प्लस माइनस root 49 upon 2a 49 दा root है वह 7 दे equal होन दा है root 49 किस दे equal होन दा है 7 दे equal होन इस दे देखो स्कून आपने को एक plus दा sign है विचका आप एक minus दा प्लस बड़ा दा करना है minus बड़ा पा अरला करना है क्योंकि आपने को दो value को आण गी है ते उपर देखो 3 प्लस 7 10 10 बाय 2 कटिंग करके आपने को 5 आ जाएगा 3 माइनस 7 माइनस 4 कटिंग करके आपने को minus 2 आ जाएगा तो में next दिया अपने को दो value आ गई हान 5 and minus 2 ते आउगला question देख देख दियां जी next question इस तरह है जी find the value of k if roots of quadratic equation एक quadratic equation है इस दे roots की हान equal हान फिर उसे तरह equation देती होई है उसनों अपना इस देनाड compare कर लएना है ax square जमा bx plus c देख अपने को होन a b c दि value किया जाएगी देखो a 2 है b k है ते c 3 है a b ये ते c दम बुला पना इतों पता कर लिया है roots की देते होई हान equal जेकर roots equal होन दे हान तरह d दी value की होन दी है 0 ते होने अपना तनकी तसी d for discriminant discriminate दी value की नहीं होन दी है b square minus 4ac it means b square minus 4ac 0 value फिल कर दो b a a ये ते c दे ये थे value फिल कर देती है अपना value फिल करके k square minus 24 0 इस 24 नहीं अपना दूसरे पास से shift कर देना है जी ते k square 24 इतों square अपना हटा देना है square हटा के दूसरे पास से root बन जाएगा ते ये थे देखो 24 है 24 दे अपने को देखो पेर बन गया root दे अंदर पेर बन जानदा है ता ओ root तो बाहर आ जाएगा अपने को ते एसलिए अपना 2 नू की कर लणा है बाहर कर लणा है ये 2 इंटो 3 अंदर ही रहेगा अपने को ते 2 इंटो 3 किना होएगा जी अपने को 6 root 6 अगे प्लस माइनस लगा होया है एक प्लस दा ते एक माइनस दा इत्मिन के दिया है दो value आगे है अपने को एक प्लस 2 root 6 एक माइनस 2 root 6 ते आओ अगला question देख देख दे हैं जी अगला question है the height of a right angle triangle is 7 cm less than from its base मतब़ जो height है वो 7 cm base देना दो less है hypotenuse 13 cm है find other two sides of triangle ट्रेंगल दिया है दो sides आपना जो रहेगी है पता करने हैं जी तो देखो right angle triangle आपना इस तरह लगानी है ये इस दा की है जी base है base नों अपना x मान लिया है ये उस दी height है height नों अपना की मान लिया है एक्स मान लिया है ते height जो है perpendicular वो उस तो 7 cm काट है इस लिए x मान लिया है hypotenuse 13 cm आप होने लगा देनी है थे pythagoras theorem ते pythagoras theorem दे recording अपने को किया जाएगा h square is equal to p square plus b square h दी value 13 है p दी value x minus 7 है ते b दी value x है value fill कर देती होने देखो ए बड़ा formula है a minus b square दा formula होनता है a square plus b square minus 2a b वो formula इत्थे लग जाएगा इत्थे लगे इत्थे तक ये formula लग गया है ते a जो x दी value है वो इसे तरह आपा ना टक लई है ते हून अपने को देखो एथे 1x square a बड़ा है 1x square a बड़ा है 2x square आ जाएगा minus 14 plus 49 हून इस 169 वो इद्धर ले आवागे 13 10 square 13 10 square 13 into 13 169 आएगा वो इद्धर आके अपने को minus 2 हो जाएगा जी ते एथे अपने को एक के बनगी है quadratic equation quadratic equation विच देखो जो अगला नंबर है 2 14 ते 120 ये 2 ना divisible है इसलिए सारे नंबर नों अपने 2 ना divide कर देना है divide करके अपने को ए equation आ जाएगी जी अपने जो center वाड़ा नंबर है उस दे factor बना लने हैं उसनो middle term splitting देना है इस दे आपने फैक्टर बना लने हैं पूरी equation दे जी ते ए पहला भी आपने कई बर कर चुके हैं कि इसनो break up करना है इस तरह के plus minus करके minus आता है multiply करके अपने को 60 भी आना चाहिए है ते इस तरह 5 नो break up कर ले है पहले दो नो अपने को अलग रखना है ते दूसरे जो last वड़े दो है वो अपने को अलग हो जानगे इना विच्व अपने को अलग फैक्टर ले लना है common पहले दो विच्व अपने को x common आ जाएगा अगले x-12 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 कर ले हो अनदर की बाझ गया अपने को एथे x बाच गया अदर यह इथे x दियां साइड जान ट्रेंगल दियां साइड कदी भी नेगटिव नहीं हो सकती ते थे x-5 आया है इसलिए जो बेस है बेस अपने को किन्ना आजाएगा 12 cm ते height की नहीं होएगी 12-7 क्योंकि height 7 cm काट है ते height आजाएगी 5 cm ते आओ अगला कुशन देख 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 जी अगला कुशन है जी which term of the ap is 78 इस ap दी केड़ी term 78 होएगी अपने को ओआ जाएगी ते उस तो बाद आपना पता करना है common difference common difference किस तरह पता करना हुँदा है दूसरी term दे विचों पहली term नो minus करके 8 विचों ते नकटा मांगे ते 5 ते आपना पता करनी है उस दी केड़ी term आपने को which term of ap is 78 इस तरह अग्ये जाके जिस तरह एपने को a1 है पहली term a2 है ए तीसरी term है a3 ए चौथी term है a4 इस तरह अग्ये जाके अपने को जो 78 है उसनों आपना मान लेने हैं an मान लेने हैं कि जो anth term है nth term जो आपने को है वो apd 78 है nth term आपना लिख दे है an देना it means an is equal to 78 और a n दा formula लगा दना है a n दा formula अपने को की हुंता है a plus n minus 1d और a दी दी value फिल कर देनी है a दी जगाते 3 d दी जगाते 5 ते इस 5 नों होना अपना अंदर multiply करके a वले term आ जाएगी 5n नों आपने एथे ही रखना है देखो 5n नों एथे रखांगे ते ए जो 3 5 उदर जाक के माइनस दा हो जाएगा जी ते 78 प्लस 5 83 83 विच्छों ते न कटा मांगे 80 ते 5n 80 ते n के ना जाएगा एथे तो एस 59 पाइस दे नीचे ला जाना है जी ते हुन कटिंग का देनी है पांज एकंपांज ते 16 580 ते n अपने को 16 आ गया है इट मिन जो 16 नी टर्म एपी दी है वह अपने को किया जाएगी 78 एट मिन एवाड़ी जो टर्म है अपने को एवाड़ी टर्म है वह के लिए आ गई है जी ए सिक्स्टीन आपने को के देख लट हुआ गया है 78 ते अगला कुशन देख दियां जी find 31st term of AP if 11th term is 38 11th term आपनों देती हुई है 38 ते 16th term आपनों देती हुई है 73 देखो आपनों AP दे वीच जो 11th term है ते 16th term देती हुई है 11th term दा मतलब हुँदा है कि A प्लस 10D 16 दा मतलब हुँदा है A प्लस 15D A प्लस 10D अपने को 38 है A प्लस 15D अपने को 73 है इसनों equation number 1 ने ते 2 लिख लेना है हुँद सुन इत्ते लगा रहना है अपना elimination method elimination method ना की है A equation number अपने को 2 है equation number 1 है sign अपना change कर देने हुँदे हैं जी elimination method विच साइन चेंज कर देने हैं ते यह बड़ा स्कटे जाएगा 15 विच्चों 10 गया तो 5D 73 विच्चों 38 जाएगे 35 ते 5D 35 है ते यह जो 5S दे नीचे जाके अपने को cutting करके अपने को D दी value कर लणी है और D दी जो value है X D is equal to 7 यह अपना equation number 1 वेच जिते D है उथे put कर देना है जी ते put करके ते देखो अपने को A दी value आ जाएगी A दी value देखो किने आ गई है जी अपने को 32 होन आपना पता की करना है अपना 31st term पता करनी है AP दी आपना की पता करना है A 31 पता करनी है जी ते A 31 लिस्टून आपना उसदा formula का दना है जी A 31 मतलब A plus 30D होने थे A दी value ते D दी value आपना फिल कर देनी है ते A दी value 32 ते D दी value 3 30 इंटू 7 किनना जाएगा 210 210 दे विच्चों स्टून अपना 32 नो माइनस कर दना है 210 दे विच्चों 32 नो माइनस करांगे ते यह जाएगा 178 ते जो कि अपने को 31st term आजाएगी AP दी जी ते अगला कोशन देख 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 अगला कोशन है पहला ते आठ दे मल्टीपल जड़े हां उना ते नंबर लेकना लेस्ट आफ मल्टीपल्स आफ एक कि आजनका आठ आठ टेवल पालना 8 1 दा 8, 8 2 दा 16, 8 3 दा 24, 8 4 दा 35, 8 5 दा 40, इस तरह अपने को 15 multiple दाने हैं total अपने को clearly की नजर आ रहे है, एक AP है, जिस दी पहली term अपने को 8 है, ते common difference किनना है, ओ भी 8 है, 16 दे विच्चों, दूसरे विच्चों पहले नो minus करांगे, ते 8 आठा जाएगा अपने को, number of terms अपन 15 हैं, क्योंकि first 15 multiples दा सम पता करना है, ते sum दा अपने को formula हुन लगा देना है, sum दा formula अपने को हुन दा है, sum दा formula SN, n by 2, 2a plus n minus 1, d, विच्कार multiply the sign, होने थे सारिया value fill कर दिनिया है, ते सारिया values नो fill करके, अपने को last wish solve करके answer किनना जाएगा, 960 आजाएगा, ते अपने दी value fill करती है, यह थे अपना अपने दी value fill करती है, नो plus करके 100 tie आजाएगा, 122 दी cutting हो जाएगी, चांट, ते 1594 ना गुना करांगी कि 960 आपने को answer आजाएगा, ते अगला question देख दिया है, अगला question आपने question है, how many terms of AP, whose sum is 78, यह थे अपने sum देता है, sum is 78, ते how many terms जिते भी लिखिया होंदा है, उत्थे की पता करना होंदा है, n पता करना होंदा है, number of terms पता करनी होंदी है, AP देती होई है, इस दे विच देखो, A अपने को पहली term देखो, पहली term अपने को 24 है, ते D अपने को किया आएगा, दूसरी term दे विच पहली term नो कटा आद मांगे, ते D अपने को किना आएगा, minus 3, ते SN, sum आपने को देता होया है, 78, sum दा होन फार्मला लगा देना है, जो D दी जागा, ते minus 10 फिल करांगे, 24 into 10 अड़तारी, 10 नो अंदर multiply करांगे, A आजाएगा अपने को जी, ते मल्टी, दूसरी पासे अपने को 156 ही रहेगा, होन ए अड़तारी, ते 10 बन जाएगा, minus 10, etc, N नो अंदर multiply करांगे, A term is equal to 156, होन इना नो टाम उद्दर ले अपने को जी, quadratic equation, इसनो डवाइड करांगे, 3 दे नाल, क्योंकि तिन नहीं जो नंबर अगे नजर आ रहे हैं, A बड़ा नंबर, A बड़ा नंबर, A बड़ा नंबर, A तिन नहीं जो तेन दे टेबल विच ड़ाइड हो रहे हैं, ड़ाइड करके अपने को equation A बन जाएगी, ते अपने को फिफ्टी टू आवे, इसनो सॉल्व कराना तुसी जी, सॉल्व जिस तरह पहला कोशन कीते हैं, सेम उसे तरह करके ते अपने को एंड यां, दो वेल्यू रजन गिया है, तेन ना ते 14, ते अगला कोशन देख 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 जी, ते होंसम आपना स् सारी जो कुशन हैं, छी नमबर देख हैं, जी, फाइंड आट वैदर पियर ओफ लिनेर एक्वेशन, जी, आदो एक्वेशन देती होई हैं, हैं, इस कंसिस्टेंट एंड अल्सो सॉल्व इट, पहला पता करना है कि ये पेर लिएक्वेशन हैं, ते ये कंसिस्टेंट हैं, ते फिर आपना नों सॉल्व करना है, ते पहला सुन देखो, अपने को नों कंपेर करना है, जी, पहली एक्वेशन नों इस देनल कंपेर करना है, दूसरी एक्वेशन नों इस देनल कंपेर करना है, ते पहली वेचा जाएगा, एपने को, एटु एक्स, बी टु वाई, सी ते होन सुन अपने अपने रेशो लेनी है A1, A2 ते B1, B2 दी पहला रेशो पता करनी है A1, A2 यह जा जगए ते B1, B2 अपने को यह जाएगा A1, A2, A, B1, B2 दी अपने रेशो फाइंड आउड कर ली है पहला देखना है कि A2 आपस विच एकोल हान जा नहीं जेकर एकोल होन फिर आपने C1, C2 पता करनी है जेकर एकोल नहीं है ते फिर आपके C1, C2 पता नहीं करनी है ते नज़र आ रहा है यह थे 3 by 2 है यह थे minus 2 by 3 है यह आपस विच एक्वल नहीं है जेकर एक्वल नहीं है तो आपने को जो pair of linear equation की होंदा है अपने को एक ता ओ consistent होंदा है ते उस दा की होंदा है one unique solution होंदा है ते ओ solution पता करना लिस्ट उन अपना ते लगा दनी है जी elimination method equation अपनों पता है दोनों ही जो equation लेख लानी है होंदा जो coefficients हों इंटर चेंज करके multiply कर देना है एक्स दे coefficient इसे 2 है ते देखो अपने को 2 एसे अपने को 3 है ते 2 नो उपर multiply कर देना है 3 नो नीचे अपा multiply कर देना है प्लस है माइनस हो जाएगा माइनस है ते प्लस हो जाएगा प्लस है ते फिर माइनस हो जाएगा एक कट्या जाएगा चार ते नो तेरा वाई आ जाएगा एदर 10 माइनस एक की माइनस ग्यारा आ जाएगा जी ते एतरस नो अपना पता कर लेना है y दी वैल्यू ते y दी वै नमबर परता है माइनस ग्यारां बटा तेरा ते नीचे जो तेरा है उसनों हटान दे लिए अपना की करना है तेरा नों इदर भी गुना करना है इदर भी गुना करना है अपने को आजाएगी और माइनस बाइनों अपने को दूसरी तरफ जाके प्लस बाइ आजाएगा प्लस करके टी सेवन एदर थर्टी नाइन थर्टी नाइन नों इसते नीचे ले जाके आपना डवाइड करना है ते देखो ए थ्री दे टेबल विच कटिंग हो जाएगी इस कर लिया है जी यह वाला क्वेस जो है पिर अफ़ लीनिर कुशों कंसेस्टेंट वाला तो आउना अप्याँ क्वेस डेख देए हैं चेओ अपने को निदे ल में आ रोत वाला क्वेस में यह ल्यआगा बीड को न तो अपने कर देखंब स에 त्री नबीडियन question अपने कोहान दूसरा question ते तीसरा question ये तुसी कितों करना है इसी वीडियो दीविच मैं दस नहाँ कि कितों ये question तुसी करना है सारे बच्चा ने जो YouTube है वो अपने phone खोल लगाना है YouTube ते तुसी जो main उस दा अपना सर्च बार खोल लगाना है YouTube दा साथ के यो तूप दा जो मेन सर्चश बार है उस दे बेच तुछान गुइश ऍाम है तुसी जो सबसिक्राइब करना ते subscribe करके बेल आइकन जो प्रेस कर देना है जिस तरह था नजर आ रहे है ते उस्ते बाद तुसी की क्यारना है कि यह जो logo है logo ते click करना है logo ते जिस तरह था interface खोल जाएगा इस जगा ते देखो लिख्या होया है playlist प्रेइलिस्ट ते तुसी क्लिक कर देना है ते प्रेइलिस्ट दी बिच तो जो पहली प्रेइलिस्ट है देखो पेपर सब्तमबर 2014 इस दे भी सारे पेपर मिल जानगे तो पहले ती नमबर दी त्यारी है वह एत्थों करनी है competency test जो लिख्या होया है एत्थों तो हड़े जो math, science ते SS इस ते नहीं subject दे जो sheet तानों इत्थे मिल जानगे है पंजाबी दी sheet भी बेच तानों मिलेगी पर पंजाबी दी sheet तुसी त्यार नहीं करनी है तुसी math, science ते SS दी जो त्यारी है वह इना जो competency विच्व कर लानी है त जो क्लिक करोंगे ते देखो तानों इस जगा क्लिक करोंगे ए देखो तानु सारी क्लासा दे नीचे paper मिल जानगे यह अठमी क्लास दा है दस्मी कलास दा है इस तरह नीचे तानों math नहीं होगर ही बीच यहां रिजेए है जो बेसिक प्रोपोर्शनल्टी ठीओर में जो कि अपना पंद्रामा कोशन है जी इससे तरह अगला कोशन देखो जी अपने को जो के मीन मीडियन मौड ने ना रिलेटर है इतने सारे ही जो पेपर उना दे सलूशन मिल जाने जी कई पेपर सॉल्ड होनगे कई अनसॉल्ड होनगे एक कोशन देखोए यह वाड़े वेच बिटा तानू जो है ओ जो लास्ट कोशन अपना मीन मीडियन मौड बढ़ा है ओ तानू इस दे वेचो मिल जाएगा जी होपास उन तानू सारी जो कोशन करवाई हैं अच्छी तरह लागे होंगे जिके वीडियो तनू अच्छी लगेती सीनूँ लाइक यकुट जो क्लूआ जी मेरे चैनल लो सुब्सक्राइब करना है अब करके बैल लाइक करना है ते बैल लाइक के नू प्रेस करके और दे नोटिफीकिकिशन युवांड करलना है इसे तरह जेकर तुसी बाहर निकलोंगे ते ए अपने को जो competency बाड़ी जो शीटा हान ओ तानो एथ जगा कलिक करके मिल जानगी है जी competency दियां भी सारी है शीटा तानो एथे मिल जानगी है सारी है इस चांद एथ रिजल्ट जो solution हान ओ दित्ते होए हान ते होँ सुन मिलांगे कि नमी वीडियो पे चेक नमी जान करी लाके हो तुम तक लिए तानो बात